हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोग का मेरे YouTube channel Rohit haircut tutorial में। तो जैसा कि आप लोग का बहुत कमेंट आ रहा था कि स्मूथनिंग पर पूरा वीडियो बनाइए, तो आज का पूरा डिटेल में प्रोसेस है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना, तभी आप लोग को पता चलेगा कि ये प्रोसेस हमने किस तरह किया है। और दोस्तों बिफोर और आफ्टर का लुक देख लिया है तो फटाफट वीडियो को लाइक कर लीजिए। लाइक करने में थम्स आप लोग को क्लिक करना है, कोई मेहनत नहीं लगती। तो थैंक यू सो मच आप लोग ने वीडियो को लाइक कर लिया, क्योंकि हमें वीडियो बनाने में तो काफ़ी मेहनत लगती है, बट आप लोग को लाइक करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो लाइक कर लिया तो आप लोग को उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा लॉरियल प्रोफेशनल स्मूथनिंग। तो हम लोग ने जो क्रीम लिया है वो लिया है रेसिस्टेंस क्रीम, यानी कि जब आपके बाल पतले हैं तो आप लोग को रेसिस्टेंस हेयर का क्रीम लेना है, और अगर आप लोग के बाल ज़्यादा कर्ली या थिक है या फिर मेहंदी कोटिंग वाले हेयर्स हैं तो आप लोग को एक्स्ट्रा रेसिस्टेंस हेयर का क्रीम लेना है। तो उस लॉरियल स्मूथनिंग के जो पैकेट है उस पर लिखा होता है रेसिस्टेंस हेयर और एक्स्ट्रा रेसिस्टेंस। तो हमारे पास है पतले हेयर, तो हम लोग लेंगे रेसिस्टेंस हेयर वाला क्रीम। तो अब हम स्टार्ट कर दिए हैं बैक साइड से और नेप एरिया से हम स्टार्ट करेंगे हमारा पतले पतले सेक्शंस लेते हुए, रूट को छोड़ते हुए। ध्यान देना है कि जब भी आप लोग स्मूथनिंग करेंगे तो आप लोग को प्रॉपर तरीके से, अच्छी तरीके से शैम्पू और कर लेना है। कंडीशनर मत करना बिल्कुल भी, क्योंकि हम लोग को इसके क्यूटिकल्स को ओपन करना है। तो जैसे कि आप लोग को पता है कि हमारा जो भी काम होता है ट्रीटमेंट केमिकल से रिलेटेड, वो सारे क्यूटिकल पे होते हैं। तो आप लोग को ध्यान देना है कि सिर्फ शैम्पू करना है, प्यूरीफाई शैम्पू लॉरियल का, और जितना भी डस्ट है उसको पूरी तरीके से क्लीन कर लेना है। आप लोग चाहे तो अगर ज़्यादा ऑयलिंग है हेयर में तो आप लोग दो से तीन बार भी शैम्पू कर सकते हैं। देन उसे ड्राई करने के बाद हम स्टार्ट करेंगे हमारा फर्स्ट क्रीम का एप्लीकेशन। तो देखिए आप लोग किस तरह से मैं एप्लीकेशन करते जा रहा हूँ। आप लोग को ध्यान देना है कि जब भी आप लोग क्रीम अप्लाई करेंगे रूट को छोड़ते हुए, देखिए आप लोग देख सकते हो, और फिंगर से बहुत अच्छी तरीके से मल्सीफाई करना है, क्योंकि अगर आप लोग को क्रीम से अच्छी तरीके से मल्सीफाई नहीं करेंगे तो बोन्स ब्रेक नहीं होंगे। बोन्स जब तक ब्रेक नहीं होंगे आप लोग स्मूथनिंग का प्रॉपर रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। तो कितना टाइम रखना है, कैसे चेक करना है, पूरा वीडियो आज हम देखेंगे इसमें। तो देखिए हम प्रॉपर फटाफट लगा लेते हैं, क्योंकि आप लोग का टाइम ज़्यादा वेस्ट ना जाए, तो मैं फटाफट क्रीम अप्लीकेशन कर लेता हूँ। जैसे कि आप लोग को पता चल गया कि रूट को छोड़ते हुए हमें अप्लीकेशन करना है। और हमेशा ये ध्यान रखिए कि जब भी आप लोग क्रीम लगाएंगे तो क्रीम आप लोग को उतने ही क्वांटिटी में लेना है कि जितना हेयर्स पर लगे। ये नहीं कि आपने ज़्यादा लगा दिया और फिर उसके बाद में आप लोग को लगे कि ज़्यादा लगाने से अच्छा रिजल्ट आएगा, बिल्कुल भी नहीं। जितना आप लोग का हेयर्स है उसी के अकॉर्डिंग आप लोग को क्रीम लेना है। तो देखिए अब हम आ गए हैं ईयर टू ईयर वाले सेक्शंस पे। जब भी आप लोग कोई भी काम करेंगे बेसिक फोर सेक्शंस रहेंगे। जैसे कि बेसिक फोर सेक्शन में हम लोग हेयर कट करते हैं, हेयर कलरिंग करते हैं, स्मूथनिंग भी हमें सेम उसी तरह करना है बेसिक फोर सेक्शंस में। तो देखिए ईयर टू ईयर वाले पे भी हम सेक्शंस पे प्रॉपर तरीके से लगा रहे हैं और आप लोग को एकदम स्ट्रेट कॉम करना है। कॉम के लिए आप लोग टेंगल कॉम यूज़ करेंगे।
देखिए, हम उसे अच्छी तरीके से अप्लाई करते जा रहे हैं क्रीम को और हम सेक्शन बाय सेक्शन ऊपर की तरफ जाते हुए हम हमारा क्रीम अच्छी तरीके से लगा ले रहे हैं। बहुत लोगों का प्रॉब्लम होता है कि वो इस क्रीम को लगा के और 45 मिनट से ज़्यादा रख देते हैं, क्योंकि आप लोग चेकिंग नहीं करते तो आप लोग को पता नहीं चलता कि इसे किस तरह से हमें कितने टाइम के लिए रखना है। तो चलिए इस वीडियो में मैं दिखाता हूँ कि आप लोग को किस तरह से चेक करके आप लोग को पता करना है कि हमारा बोन्स ब्रेक हो चुका है कि नहीं। तो हमारा जो फर्स्ट क्रीम है उसका काम बस यही होता है कि जो हमारे हेयर्स के बोन्स है उसे ब्रेक करना, ताकि हम उसे आयन से शेप दे सकें और फिर उसे हम एक स्ट्रेट वाला लुक दे पाएँ। तो देखिए फटाफट हम लोग क्रीम पहले अप्लाई कर लेते हैं। क्रीम अप्लाई करने के बाद में हम आएंगे हमारे चेक पर किस तरह हमें इसे चेक करना है। तो दोस्तों अगर आप लोग को मुझसे कोई भी क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट्स करके बता सकते हैं, अगर कोई भी डाउट है, या फिर मेरा इंस्टाग्राम आईडी है हेयर स्टाइलिश रोहित, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाके आप लोग मुझे फॉलो कर सकते हो। तो क्रीम हमारा कंप्लीट हो चुका है अप्लाई करके, हम इसे रखेंगे 40 मिनट्स के लिए और then उसके बाद में हम उसे चेक करेंगे। ये नहीं कि 40 मिनट्स हो गया तो हमने इसे डायरेक्टली वॉश कर दिया, बिल्कुल भी नहीं। 40 मिनट्स रखने के बाद इसे चेक करने, चेक किस तरह करना है देखिए आप लोग। हम एक पतला सा हेयर्स लेंगे और उसे अच्छी तरीके से खींचेंगे और खींच के देखेंगे, अगर वो रबड़ की तरह तन रहा है तो समझ जाइए कि आप लोग का प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है फर्स्ट क्रीम का। और अगर टूट जा रहा है तो अभी भी काफ़ी टाइम है, तो उसे थोड़ी देर और वेट करिए और फिर उसे आप एक बार खींच कर देखिए, रबड़ की तरह तनना चाहिए। तो देखिए हमारा प्रोसेस हो चुका है कंप्लीट, हमने चेक कर लिया उसे। अब हम इसे करेंगे वॉश। वॉश आप लोग को बहुत प्रॉपर तरीके से करना है, पूरा क्रीम निकलना चाहिए फर्स्ट क्रीम जो हमने अप्लाई किया था पूरा अच्छी तरीके से क्रीम निकाल लेना है। देन हम यूज़ करेंगे लॉरियल का स्मूथनिंग क्रीम बाथ। आप लोग मास्क भी यूज़ कर सकते हो लॉरियल का, बट हम क्रीम बाथ यूज़ कर रहे हैं, दोनों में से कोई भी यूज़ कर सकते हो। आप लोग को बस इसे बालों में अच्छे तरीके से लगा के रिंस करना है। अब मैं आप लोग को बताता हूँ कि इसे लगाना क्यों है। आप लोग ने हेयर्स में क्रीम लगाया, फर्स्ट क्रीम की वजह से हमारा हेयर्स हो चुका है ब्रेक, अब इस पे होने वाला है आयनिंग। तो अगर ब्रेक हो चुका है तो इस पर हम मास्क नहीं लगाएंगे तो इसे थोड़ा सा प्रोटीन नहीं मिलेगा, जिसकी वजह से आप लोग जब आयन करेंगे तो ये और ज़्यादा डैमेज हो सकता है। तो आप लोग जब मास्क लगा लोगे तो आप लोग को एक बेहतरीन सा शाइन भी मिल पाएगा और हमारे हेयर्स डैमेज होने से भी बच जाएंगे। तो आप लोग जब भी फर्स्ट क्रीम वॉश करें तब आप लोग को कंडीशनर या फिर मास्क या फिर आप लोग लॉरियल का स्मूथनिंग क्रीम बाथ लगाएं और लगा के उसे ज़्यादा नहीं 2 से 3 मिनट रखें, देन उसके बाद में वॉश करें ताकि बालों को थोड़ा सा प्रोटीन टाइप में मिल जाए और वो आयनिंग से हम उसे प्रोटेक्ट कर पाएँ। तो चलिए हमने इसे बालों में अच्छी तरीके से लगा लिया है, 2 से 3 मिनट वेट कर लिए, अच्छी तरीके से पूरा मल्सीफाई कर रहे हैं, पूरे बालों में लग जाए।
और फिर हम उसे करेंगे वॉश। और वॉश करने के बाद हम स्टार्ट करेंगे हमारा आइनिंग। लेकिन आइनिंग के पहले भी आप लोग को क्या ध्यान रखना है मैं आप लोग को बताता हूँ। तो वीडियो पे लास्ट तक बने रहना दोस्तों, वीडियो को स्किप मत करना। बाकी अगर आप लोग ने स्किप कर दिया तो बहुत सारे इंपॉर्टेंट टिप्स जो मैं बता रहा हूँ वो आप लोग से छूट जाएंगे। फिर आप लोग बोलोगे कि मुझे ये समझ में नहीं आया, वो समझ में नहीं आया, फिर आप लोग मुझे क्वेश्चन करोगे, जिसकी वजह से फिर आप लोग को मैं जब वापस से नया वीडियो बनाना पड़ेगा। तो इतना मेहनत मुझे भी मत दीजिए, आप लोग पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए अच्छी तरीके से, ताकि आप लोग को समझ में आए। हाँ, अगर कोई डाउट है तो कमेंट्स ज़रूर करिए, क्योंकि आप लोग के कमेंट्स से ही मुझे पता चलेगा कि आप लोग को वीडियोस कैसा लग रहा है, क्या डाउट है और क्या मुझे और बताना चाहिए। तो देखिए, हमने इसे अच्छे तरीके से वॉश करने के बाद में कंडीशनर, क्रीम बाथ या फिर जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि स्मूथनिंग का क्रीम बाथ लगाकर लॉरियल का इसे हम रिंस करेंगे। रिंस करने के बाद हम इसे टॉवल ड्राई कर रहे हैं। टॉवल ड्राई आप लोग को ज़्यादा रफ करके नहीं करना है, बहुत ही सॉफ्टली तरीके से करना है। अब जब भी आप लोग टॉवल ड्राई करेंगे या फिर होम केयर के लिए भी आप लोग बताओ कि जब आप लोग टॉवल ड्राई करेंगे तो बहुत ही सॉफ्ट तरीके से करना है, ज़्यादा रफनेस या फिर ज़्यादा उसे डैमेज करके हेयर्स को नहीं करना है। तो अब हम इसमें यूज़ करेंगे पैंडल ब्रश और इसे अच्छे तरीके से स्ट्रेट ब्रश कर देंगे। तो देखिए, हम इसे प्रॉपर तरीके से खाली ब्रशिंग करेंगे और ब्रश करने के बाद में हम इसे करेंगे ब्लो ड्राई। तो सबसे पहले हम लोग इसे जो भी वॉश किए हैं टैंगल फ्री करके अच्छे तरीके से स्ट्रेट ब्रश कर देंगे। पैंडल ब्रश से ही आप लोग ब्रश करना, ये नहीं कि आप लोग ने राउंड ब्रश से ब्रश करना चालू कर दिया, बिल्कुल भी नहीं। आप लोग को फ्लैट पैंडल ब्रश से ही ब्रश करना है। अब हम यूज़ करेंगे हमारा ब्लो ड्राई। ब्लो ड्राई किस तरह यूज़ करना है देखिए, ऊपर से नीचे की तरफ आना है, बिल्कुल भी नहीं कि कैसे भी आप लोग ने इसे सुखा दिया, ड्राई कर दिया, बिल्कुल भी नहीं। आप लोग को एक टेक्निक से यूज़ करना है, एक जिस तरह से हम मैं कर रहा हूँ एक प्रोफेशनली टेक्निक तरीके से ही आप लोग को इसे ड्राई करना है, ऊपर से नीचे की तरफ। जी हाँ, देख सकते हो आप लोग, हमने इसे अच्छे तरीके से ड्राई कर दिया है। अब हम पैंडल ब्रश से ही इसे अच्छे तरीके से ब्लो ड्राई कर लेंगे, स्ट्रेट ब्लो ड्राई कर लेंगे और फिर उसके बाद में हम स्टार्ट करेंगे हमारा आइनिंग। तो जब भी आप लोग ब्लो ड्राई करेंगे ध्यान रखना कि 100% हमारा पूरा अच्छी तरीके से बाल सूख जाने चाहिए, ड्राई हो जाने चाहिए, क्योंकि 100% जब आइनिंग करेंगे आप तो 100% ब्लो ड्राई नहीं रहेगा, तो उसमें जो भी गीले बाल रहेंगे उससे स्टीम निकलेगा और स्टीम निकलने की वजह से हमारे क्लाइंट को गर्म चटके लग सकते हैं। तो देख सकते हो आप लोग कि खाली मैंने अभी ब्लो ड्राई किया है और काफ़ी स्ट्रेट हेयर्स दिखने लगे हैं। तो इसके हिसाब से आप लोग समझ सकते हो कि बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन सा हमें फाइनल रिजल्ट मिलने वाला है। अब ये हमने फोर सेक्शंस निकाला आइनिंग करने के लिए भी, तो बेसिक फोर सेक्शन समझ लीजिए कि हमारा एक बहुत ही बेहतरीन सा एक आ, काम करने के लिए समझ लीजिए कि बहुत ही हेल्प करता है। तो आप लोग जब भी कोई वर्क करिए फोर सेक्शन ज़रूर निकालिए। तो हम यूज़ कर रहे हैं आइकॉनिक प्रोफेशनल का प्रो ट्रिटेनियम शाइन मशीन, जो कि बहुत ही बेहतरीन सा शाइन देता है। आप लोग के पास अगर नहीं होगा तो आप लोग कोई दूसरा मशीन भी यूज़ कर सकते हो, बस वो प्रोफेशनल होना चाहिए।
कोई भी चीप टाइप का मशीन से मत करना, क्योंकि आप लोग अगर मशीन जितना अच्छा यूज़ करोगे आप लोग को रिज़ल्ट भी उतना अच्छा मिलेगा। अगर आप लोग के पास आइकॉनिक मशीन है तो और भी बेहतरीन रिज़ल्ट आएगा। तो देखिए हम इसे किस तरह से आइनिंग कर रहे हैं। पहले रूट से हम अच्छी तरीके से पाँच से दस बार हम इसे अच्छी तरीके से रूट से हम आयन कर रहे हैं। देन जो हमारा मिडल लेंथ है उसे आयन कर रहे हैं, उसके बाद में एंड। बहुत लोग क्या करते हैं कि पाँच से दस बार ऊपर से नीचे की तरफ डायरेक्टली पूरी तरीके से आयनिंग कर देते हैं, जिससे कि उन्हें फ्लैट वाला शाइन वाला रिजल्ट नहीं मिलता। तो आप लोग जितनी बार उसे आयन करोगे समझ लीजिए वो ज़्यादा परमानेंट स्ट्रेट वाला लुक आ जाएगा। तो देख सकते हो आप लोग कि रूट से मैं अच्छी तरीके से पहले आयन कर ले रहा हूँ कम से कम पाँच से दस बार। देन उसके बाद मिडल लेंथ को आयनिंग कर रहा हूँ और उसके बाद जो हमारा एकदम बॉटम का लेंथ है उसे आयन कर रहा हूँ। आयन करते समय आप लोग को टेम्परेचर ध्यान में रखना है हेयर्स के हिसाब से। अगर हेयर्स ज़्यादा कर्ली हैं या थिक है तो आप लोग फुल टेम्परेचर में आयनिंग कर सकते हो। बट अगर आप लोग के पास जो भी हेयर्स है वो बहुत पतले हैं तो आप लोग को ध्यान रखना है कि जितने कम टेम्परेचर में आप लोग आयनिंग करें उतना ज़्यादा बेहतर रिजल्ट आएगा। क्योंकि अगर ज़्यादा आप लोग ने हीट दे दिया बालों को तो बाल जल सकते हैं या फिर एकदम स्विंग हो जाएंगे। तो ध्यान रखना कि हेयर्स के हिसाब से ही आप लोग को टेम्परेचर यूज़ करना है। तो देखिए हमारा कितना बेहतरीन सा शाइन रिजल्ट आ रहा है। इनके बाल भी काफ़ी पतले थे, इसीलिए हमने स्मूथनिंग का रेसिस्टेंस हेयर वाला ही प्रोडक्ट यूज़ किया, जिससे कि ज़्यादा हेयर्स को कोई प्रॉब्लम ना हो, और आइनिंग भी हम लोग कम टेम्परेचर में कर रहे हैं। अब हम आ चुके हैं ईयर टू ईयर वाले सेक्शंस पे और उसे हम प्रॉपर तरीके से करेंगे। कान पे ध्यान देंगे। कान अगर आप लोग को लगता है कि चटका लग सकता है तो आप लोग क्लाइंट को बोल देंगे कि हाथ रख लें, ताकि आप लोग बहुत ही आराम से कर पाएँ। क्योंकि अगर क्लाइंट को कान पे चटका लगा तो उन्हें प्रॉब्लम हो जाएगा, तकलीफ़ हो जाएगी। तो ध्यान रखना, क्लाइंट को आप लोग बोल दीजिए कि कान पे हाथ लगाने के लिए, ताकि आप लोग आराम से आइनिंग कर सके। कोई डर नहीं, कोई टेंशन नहीं। आप लोग को, बहुत लोगों को लगता है कि मैं आइनिंग करूँगा चटके लग जाएंगे, तो ध्यान रखना इस तरह आप लोग क्लाइंट से बता सकते हो और आप लोग वहाँ पे प्रॉपर तरीके से कर पाओगे। तो देखिए अब मैं ईयर टू ईयर वाले सेक्शंस को भी बहुत प्रॉपर तरीके से कर रहा हूँ। पहले हम रूट को एरिया कवर कर रहे हैं, देन मिडल लेंथ वाला एरिया, उसके बाद में बॉटम में। तो आकर आप लोग पूरा टेक्निक से सेक्शनिंग करके अच्छी तरीके से करेंगे तो आप लोग को इस तरह का रिजल्ट मिलेगा। तो देखिए रिजल्ट कितना बेहतरीन शाइनिंग आया है। अभी तो फ़िलहाल हमने आइनिंग किया है, न्यूट्रलाइज़र के बाद और ज़्यादा शाइनिंग आएगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लग रहा है आप लोग ज़रूर बताना, और यहाँ तक अगर आ गए हो और अभी तक लाइक नहीं की हो तो दोस्तों प्लीज़ लाइक कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग लाइक करिए। तो देखिए अब मैं यूज़ कर रहा हूँ न्यूट्रलाइज़र। न्यूट्रलाइज़र जो कि हमारे हेयर्स को न्यूट्रल करेगा। क्यों न्यूट्रल करेगा, किस लिए न्यूट्रल करेगा, मैं आप लोग को डिटेल में बताता हूँ।
तो देखिए, हमने जब फर्स्ट क्रीम लगाया तो उसने हमारे हेयर्स को किया ब्रेक। ब्रेक करने के बाद में अब हम जब इस पर आयनिंग कर रहे हैं मशीन जो हमने प्रोडक्ट यूज़ किया उसके वजह से हमारा जो हेयर्स है वो रनिंग प्रोसेस में आ गया। अब रनिंग प्रोसेस में आने की वजह से अब हमें इसे न्यूट्रल करना है और न्यूट्रल करने के लिए हम यूज़ करेंगे न्यूट्रलाइज़र, यानी कि हमारा जो हेयर्स ब्रेक हुआ था उस हेयर्स को अब ये रिपेयर करेगा। जैसे कि आप लोग को मैं क्लियर भाषा में बता दे रहा हूँ कि पहले हमने जो फर्स्ट क्रीम लगा के इसे ब्रेक किया था इसके हेयर्स के बोन्स को, तो हम अब अब न्यूट्रलाइज़र लगा के इस बोन्स को पूरी तरीके से रिपेयर कर ले रहे हैं। तो आप देखिए, रिपेयर करने के बाद आप लोग को इसे टेन मिनट्स के लिए रखना है। बहुत लोगों को मैंने देखा हूँ कि आधे आधे घंटे के लिए रख देते हैं, जिसे उन लोगों को पता नहीं होता कि क्या टाइमिंग का किस तरह रखना है, कितना टाइमिंग रखना है। तो आप लोगों को मैं बता दे रहा हूँ कि बस ज़्यादा से ज़्यादा टेन मिनट्स के लिए रखना है और टेन मिनट्स के रखने के बाद में इसे आप लोग को वॉश कर देना है। और वॉश करने के बाद में भी आप लोग उसके बाद में आप लोग मास्क लगा सकते हो या फिर स्मूथनिंग क्रीम बात लगा सकते हो। देखिए, हमारा एप्लीकेशन कंप्लीट हो चुका है सेकेंड वाले क्रीम का भी, और इसे हम प्रॉपर तरीके से खाली टेन मिनट्स के लिए रखेंगे, देन उसे हम करेंगे वॉश। तो प्रॉपर तरीके से वॉश हो रहा है, जो भी स्कैल्प में लगे हुए हैं वो पूरी तरीके से न्यूट्रलाइज़र को अच्छे तरीके से निकाल लेना है। फिर से एक बात बता रहा हूँ कि फर्स्ट क्रीम को हमें फोर्टी मिनट्स के बाद यानी कि चालीस मिनट रखना है, देन उसके बाद में एक बार चेक करना है और चेक करने के बाद ही आप लोग को वॉश करना है। और जो सेकेंड क्रीम है उसे टेन मिनट्स के रखना है। आप लोग कंफ्यूज बिल्कुल मत होना, ये नहीं कि सेकंड क्रीम को आप लोग ने चालीस मिनट के लिए रख दिया और फर्स्ट क्रीम को दस मिनट के लिए, तो कंफ्यूज मत होना। अगर आप लोग को वापस से लगता है तो आप लोग पीछे जाकर फिर से पूरा वीडियो देख सकते हो। तो अब हम इसे करेंगे टॉवल ड्राई, और टॉवल ड्राई करने के बाद में हम जिस तरह से ब्लो ड्राई किए थे ऊपर से नीचे की तरफ, उसी तरह ब्लो ड्राई करना है। तो देखिए, ध्यान रखिए, स्मूथनिंग करते समय ऊपर से नीचे की तरफ ही आप लोग को ब्लो ड्राई करना है, ये नहीं कि आप लोग ने कैसे भी ब्लो ड्राई करके बालों को ड्राई कर दिया। तो हम इसे अच्छे तरीके से फ्लैट में आयन कर लेंगे या फिर आप लोग खाली ब्लो ड्राई करके भी छोड़ सकते हो। हम यूज़ करने वाले हैं स्ट्रिक्स का सीरम। हमारा ब्लो ड्राई कंप्लीट हो चुका है। अब हम इस पर स्ट्रिक्स का सीरम लगाएंगे जिससे कि एक शाइन मिले और बालों में मॉइस्चर बनी रहे। और उसके बाद में आप लोग देखिए, ये है हमारा फाइनल रिजल्ट, एकदम परमानेंटली स्मूथ, बिल्कुल भी ऐसा लग नहीं रहा कि इनके बाल पहले कोई करली थे या फिर थीन बाल थे। बहुत ही बेहतरीन सा रिजल्ट आया है। तो कैसा लगा दोस्तों आप लोग को ये पूरा प्रोसेस, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। और वीडियो पे नए हो तो जल्दी से फटाफट लाइक कर लीजिए और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि दोस्तों फिर से बता रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है आप लोग के लिए ये वीडियो लाने में। तो दोस्तों ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करना और स्क्रीन पे जो भी वीडियोज़ आ रहे हैं उसे क्लिक करके आप लोग और भी नॉलेजेबल वीडियो देख सकते हो। और दोस्तों मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना, क्योंकि इंस्टाग्राम पर भी मैं छोटे-छोटे वीडियोज़ डालते रहता हूँ जिससे आप लोग को नॉलेज मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।